हेलो बच्चों, आज हमारा क्वेश्चन है एक्सरसाइज 7.1 से क्वेश्चन नंबर वन करेंगे। Convert the given fractional number to percentage. भाई हमें इनको किसमें करना, परसेंटेज में करना। क्या हमारा one upon eight, it means क्या हुआ, एट में से हमारे वन आए, या कोई एट पार्ट था उसमें से हमने वन हटा दिया, या एट मार्क्स में से हमारे कितने आए, वन आए। One out of eight means one हमारे कितने में से आए, एट में से। अब मुझे इसको परसेंटेज में करना, तो हम इसको क्या कर देंगे, परसेंटेज के लिए हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर देंगे। अब देखो वन हंड्रेड या कितना हो जाएगा, हंड्रेड हो जाएगा, अपॉन में कितना, एट। अब एट से डिवाइड कर दो, एट से हम हंड्रेड को डिवाइड कर सकते हैं भाई, तो एट वन जा कितना हो जाएगा, एट। टेन में से एट गए, यहाँ टू बचा, ये जीरो यहाँ आ जाएगा। टेन टू जा कितना हो जाएगा, सिक्सटीन। टेन में सिक्स गया फोर, ओके, यहाँ वन बचा, वन में से वन गए जीरो, यहाँ पॉइंट लग जाएगा, यहाँ हमारा क्या आ जाएगा, जीरो। जैसा हमारे यहाँ क्या डेसिमल लगता है, यहाँ हमारा जीरो बढ़ जाता। एट फाइव जा फोर्टी, तो हमारे क्या परसेंटेज बनी, twelve point five percentage. Okay, ऐसे देखो फाइव अपॉन फोर है भाई, मल्टीप्लाई करना हंड्रेड को, कभी भी हमें परसेंटेज में कन्वर्ट करना तो मल्टीप्लाई किससे करते हैं, हंड्रेड से करते हैं। जैसे आपके हंड्रेड में से सेवेंटी मार्क्स आए भाई, अब आपको इसको परसेंटेज में करना तो इंटू हंड्रेड कर दो, तो हंड्रेड से हंड्रेड कट जाएगा, कितने परसेंट बनेगी, सेवेंटी। तो ऐसे देखो फोर ट्वेंटी फाइव जा कितना होता है, हंड्रेड होता है। अगर आप करके देखो फोर ट्वेंटी फाइव जा हंड्रेड और फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव और फाइव टू जा टेन और twelve, one twenty five percent. Okay, देखो थ्री अपॉन कितना है, फोर्टी इंटू कितना हो जाएगा भाई, हंड्रेड परसेंटेज निकालेंगे हंड्रेड। अब देखो जीरो से तो जीरो कट गया, कितना हो गया, टेन थ्री जा थर्टी अपॉन फोर, फोर से डिवाइड कर दो भाई थर्टी को, फोर सेवन जा कितना हो जाएगा, ट्वेंटी एट, टेन में से एट गए कितना बचेगा, टू, यहाँ पॉइंट लगा लो, यहाँ जीरो, फोर फाइव जा ट्वेंटी, तो हमारा आ रहा है सेवन पॉइंट फाइव परसेंट। ऐसे देखो टू अपॉन सेवन इंटू कितना हो जाएगा, हंड्रेड हो जाएगा भाई। ओके, मल्टीप्लाई को two hundred upon seven, seven से डिवाइड कर दो टू हंड्रेड को भाई, सेवन टू जा कितना हो जाएगा, फोर्टीन, टेन में से फोर गया सिक्स, ये जीरो यहाँ, सेवन एट जा फिफ्टी सिक्स, टेन में सिक्स गया फोर, यहाँ पे पॉइंट लगेगा, यहाँ जीरो, सेवन फाइव जा थर्टी फाइव, यहाँ हमारा कितना है, फाइव है, पॉइंट लगा जीरो, सेवन सेवन जा फोर्टी नाइन, तो ऐसे चलता जाएगा तो हमारा क्या आएगा, twenty eight point five seven percent हम इसको लिख देंगे। ओके।